जय माँ डाट काली भक्तों, आज का जो वीडियो है आप टैगलाइन से समझ गए होंगे कि वास्तु टिप्स देने जा रहा हूँ आपके आभूषण को लेकर, आपकी ज्वेलरी को लेकर, आपके सोने चांदी या किसी प्रकार के आभूषण अगर आपने घर पे रखे हैं तो घर में ज्वेलरी रखने की सही जगह क्या है। इस दिशा में अगर आपने गलती से भी अपनी ज्वेलरी या आभूषण रखे हैं, आप सचेत हो जाइए, आप सावधान हो जाइए। ये मेरी आप लोगों के लिए विनती है। अगर आप भी ये गलती कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको इसका गलत खामियाजा भुगतना पड़ेगा। कैसे बता देता हूँ विस्तार से इस वीडियो के माध्यम से। आप लोगों से निवेदन है वीडियो को पूरा सुन के समझ के अगर आप भी यही गलती कर रहे हो, आपसे भी यही भूल हो रही है, तो ये पाप अगर आप कर रहे हो तो इसको सुधार दीजिए, ताकि ये पाप से, इस गलती से, इस भूल चूक से आपको माफ़ी मिल सके और जो गलती से आपको नुकसान भुगतना पड़ रहा हो तो उस नुकसान से भी आप मुक्ति पा सकते हो। ज्वेलरी हमारे लिए सिर्फ कीमती सामान ही नहीं बल्कि कई यादों और भावनाओं से जुड़ी होती है। इनकी सुरक्षा, रख-रखाव बेहद महत्वपूर्ण होता है। vastushastra के अनुसार घर में ज्वेलरी रखने की कुछ जगह निर्धारित की गई है। इनका पालन करके आप न केवल अपनी ज्वेलरी की सुरक्षा कर सकते हो बल्कि इससे सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव भी बढ़ सकता है। अगर आप वास्तु के अनुसार अपनी ज्वेलरी यानी कि आभूषण रखेंगे तो इससे आपको फायदा तो मिलेगा ही, साथ ही साथ धन भी, धन का भी लाभ मिलेगा। लेकिन अगर आप वास्तु के नियमों का पालन नहीं करोगे तो इससे धन की हानि तो होती ही है, साथ ही साथ मानसिक परेशानियाँ भी आती हैं। ऐसे में इस वीडियो के जरिए आज मैं आपको बताऊँगा कि घर में ज्वेलरी को कहाँ नहीं रखना चाहिए और साथ ही साथ आपको जानना होगा कि घर में ज्वेलरी रखने की सही दिशा क्या है। vastushastra जो है ना, हमारी दिशाओं के आधार पर हमें इतना सब कुछ बता देता है कि जहाँ आपको बीमारी, जहाँ आपको नुकसान, जहाँ आपको धन का प्रवाह या पैसों का नुकसान या किसी भी प्रकार की समस्या है, आपका वास्तु अगर घर पे करेक्ट हो, एकदम सही और सटीक हो ना, तो मैं आपको 101% गारंटी दे रहा हूँ कि कई समस्याओं के समाधान आप अपने वास्तु ठीक करने के बाद उन समस्याओं के समाधान आप पा सकते हो। आपकी नौकरी नहीं लग रही, आपकी जॉब में तरक्की नहीं हो रही है, आपकी सरकारी नौकरी की इच्छा है वो नहीं हो पा रहा है, आपका बीमारी घर में बहुत है, बीमारियों में पैसा बहुत जा रहा है, नशा आपके घर में बहुत है, दारू का, सिगरेट का एक गलत प्रकार का नशा, या फिर बच्चा बाहर की तरफ ज़्यादा दौड़ता है और माँ-बाप का कहना नहीं मानता है या इज्जत नहीं करता, लड़ाई झगड़ा कलेश, ये इस तरीके की जो नेचुरल प्रॉब्लम्स हैं आपके घर में आकर ऐसे, मतलब जैसे बोलते हैं ना सामने कुंडली मार के बैठ गया, उस तरीके से अगर आपकी कोई परेशानी कुंडली मार के बैठ गया ना, तो वास्तु अगर आप ठीक कर दोगे, मैं 101% गारंटी देता हूँ आपकी सब चीज़ें ठीक हो सकती। कैसे? अगर मैं ज्वेलरी की बात करूँ, मैंने ऐसे पुराने वीडियोस बनाए, आप देखेंगे वास्तु को लेकर कई ऐसे अच्छे-अच्छे टिप्स दिए जिसमें किचन, घर, बाथरूम, फेसिंग को लेकर किस फेसिंग में आपका घर होना चाहिए, किस फेसिंग में अगर है और नहीं नुकसान मतलब फ़ायदा नहीं हो रहा है तो आपको कैसे ठीक कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे वीडियोस बनाए। और आज जो टॉपिक है ना, ये टॉपिक है आपके ज्वेलरी से लेकर आभूषण से लेकर, क्योंकि सोना चांदी हर किसी के घर में पड़ा होता है या पहना होता है। अब कई बार आप उतार के उसे रख देते हो, आपको पता नहीं है, आपने बिना सोचे समझे रख दिया है, तो आपने देखो कई बार आपके घर में सोना चोरी होता है बार-बार, कई बार गोल्ड चोरी होता है, कई बार क्या होता है आपको गोल्ड से नुकसान हो जाता है, कई बार वो गोल्ड टूट के गिर जाता है, कई बार खो जाता है, कई बार कोई छीन लेता है, कुछ ना कुछ नेगेटिव होता है गोल्ड को लेकर यानी कि सोने को लेकर। तो आप भी चेक करो आपकी दिशा सही है, और गलत होगी दिशा तो आपको नुकसान और खामियाजा गोल्ड को लेकर यानी कि सोने चांदी को लेकर भुगतना पड़ेगा। कैसे? मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूं, आप ये चीज ध्यान कर लीजिए। सबसे पहले बात करते हैं किन जगहों पर आपको गलती से भी अपनी ज्वेलरी नहीं रखनी है। सबसे पहले बात करूंगा दक्षिण दिशा। जो दक्षिण दिशा है यानी कि साउथ डायरेक्शन जो होता है ना, दक्षिण दिशा यम देवता से जुड़ी हुई होती है, जो मृत्यु अंधकार का प्रतीक माना जाता है। ऐसे में वास्तुशास्त्र के अनुसार इस दिशा में ज्वेलरी रखने से घर पे नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न हो सकती है और साथ ही साथ धन की हानि भी हो सकती है। इसके साथ ही लक्ष्मी जी घर से निकल जाती है। तो भाई आभूषण जो है वो माँ लक्ष्मी को दर्शाते हैं, लक्ष्मी माँ को प्रिय हैं। तो आभूषण यानी कि आप एक तरीके से स्वयं समझ लीजिए कि आप माँ लक्ष्मी को घर पे रख रखा है आपने। अब जब आप आभूषण रख रहे हो तो उसकी दिशा क्या होनी चाहिए, यानी कि माँ लक्ष्मी की दिशा साउथ डायरेक्शन कभी नहीं हो सकती, दक्षिण दिशा कभी नहीं हो सकती। दक्षिण दिशा पितरों की दिशा कहलाती है, यमदेव की दिशा कहलाती है, जहाँ मृत्यु के बाद जो दिशा का पूजन होता है, तर्पण होता है, उस दिशा में आपने अपनी माँ लक्ष्मी को विराजमान करा है, यानी कि आपने धन को विराजमान कर दिया, आपने अपने सोने चांदी को विराजमान कर दिया है। हंड्रेड एंड वन परसेंट वो चीज़ आपको नुकसान पहुंचाएगी पहुंचाएगी। नुकसान आपको बीमार कर देगी, बीमारी में गहना बेचना पड़ जाएगा, चोरी हो जाएगा, खो जाएगा, कुछ ना कुछ मतलब नेगेटिव होता रहेगा गोल्ड को लेकर या अपनी ज्वेलरी को लेकर। तो आपने सावधान हो जाना है। अगर आपके घर में भी साउथ डायरेक्शन यानी कि दक्षिण दिशा में कोई भी आभूषण पड़ा हुआ है, तुरंत बदल के उसे रख दीजिए दूसरी दिशा में। आप पश्चिम दिशा का प्रयोग कीजिए, आप नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन ईशान कोण का प्रयोग कीजिए, आप उस दिशाओं में अपना आभूषण रख सकते हैं। अगली जो चीज़ है वो ध्यान रखने वाली पूजा स्थान। वास्तु कहता है कि देवी देवताओं की तस्वीरों या मूर्तियों के पास ज्वेलरी रखना शुभ नहीं माना जाता है। वास्तु के अनुसार ऐसा करने से आपको धन की हानि का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए देवी देवताओं के पास अपनी ज्वेलरी नहीं रखनी चाहिए।
अगली जो चीज़ है वो ध्यान रखनी, टूटा हुआ बॉक्स। ज्वेलरी को जो है हमेशा मजबूत अच्छी बॉक्स में रखना चाहिए। टूटे हुए बॉक्स में रखने से ज्वेलरी खोने या टूटने का खतरा बना रहता है। इस बात का ध्यान रखें कि ज्वेलरी को हमेशा ढके हुए बॉक्स या लॉकर में ही रखें। खुली जगह में रखने से धूल, गंदगी, चोरी का खतरा बढ़ जाता है। तो अगर आपने भी अपनी ज्वेलरी यानी कि आभूषण को टूटे-फूटे बॉक्स में या ऐसे ही किसी चीज़ में बंद करके रखा है तो वैसा ही वो रिजल्ट देगा। फिर नेगेटिव आपको फ़र्क पड़ने लग जाएगा, तो फिर इस चीज़ का जो खामियाजा है आप खुद भुगतेंगे। तो कई चीज़ों के नुकसान आप ऐसे ही भुगतते हो खुद की करी गलतियों से, उनको सुधार लीजिए तो बहुत कुछ सुधर सकता है। अब इन जगहों पे, किन जगहों पे आपको ज्वेलरी रखनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले बात करेंगे उत्तर पश्चिम दिशा की। ये दिशा लक्ष्मी देवी से जुड़ी हुई होती है, जो धन समृद्धि की देवी होती है। ऐसे में इस दिशा में ज्वेलरी रखने से धन वृद्धि, समृद्धि प्राप्त होती है। इस बात का ध्यान रखें कि ज्वेलरी को एक दूसरे के ऊपर नहीं रखना चाहिए, जिससे वे खरोच या उलझ सकती है। नियमित रूप से अपनी ज्वेलरी की जांच करें, यदि कोई क्षति हो तो उसे ठीक करवाएं। आपने टूटी फूटी ज्वेलरी, कटी फटी ज्वेलरी यानी कि आभूषण अपने घर पे नहीं रखने चाहिए। अगर वो कहीं से टूट गए हैं, कहीं से कोई दिक्कत आ गई है, कुछ उसको ठीक करने की ज़रूरत है, तब तक उसे अपनी अलमारी में या कहीं पर संजो के ना रखें जब तक वो उसे ठीक ना करवा लेते हैं आप। तो जो दिशा मैंने बताई वो उत्तर पश्चिम दिशा है, जो बेस्ट दिशा है आपकी ज्वेलरी रखने के लिए, माँ लक्ष्मी का ध्यान करने के लिए। ठीक है। अब दूसरी जो दिशा है जहां पर आपने ध्यान रखना है वो है पूर्व या फिर उत्तर दिशा। ठीक है, पूर्व या उत्तर दिशा में भी ज्वेलरी रखी जा सकती है। आप पूर्व या उत्तर दिशा में भी अपनी ज्वेलरी रख सकते हो। ये दिशाएं भी शुभ मानी जाती है। ज्वेलरी रखने से सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ता है और ज्वेलरी को हमेशा साफ सूखी जगह पर रखना चाहिए। ज्वेलरी पहनने से पहले, बाद में उसे हमेशा साफ रखें। सिंपल सी चीज़ है, आपने क्या करना है, आप दिशाओं का चयन कर सकते हो। उत्तर दिशा में भी आप अपनी ज्वेलरी रख सकते हो, अपना सोना रख सकते हो, या पूर्व दिशा में भी आप अपना सोना रख सकते हो। दूसरी जो चीज़ है आपने ध्यान रखनी है, अगर इन दिशाओं में रखो ना, पॉजिटिविटी आपके घर में आती रहेगी, सकारात्मक ऊर्जा का संचार रहेगा। जहां माँ लक्ष्मी स्वयं विराजमान है, फिर वहां किसी चीज़ की दिक्कत आपको नहीं पड़ सकती। ठीक है, अब ज्वेलरी को हमेशा जैसे आपने क्या करना है, साफ सुथरा रखना है। कई बार देखा है मैंने, कई ज्वेलरीज अगर मैंने देखे हैं, जैसे आप उतारो गले से तो बाल उलझ जाते हैं महिलाओं के, बहनों के, तो फिर क्या होता है वो उलझे हुए बालों के साथ उसको वैसे ही रखते तो उसमें सिंदूर लगाया, कुछ लगाया, आपने पूजा पाठ करी, कुछ करा, कहीं से आई ज्वेलरी पूजा पाठ करके, तो आपने वो चीज़ लगी की लगी छोड़ दी। उसको साफ सुथरा रखो। माँ लक्ष्मी को अगर आप साफ सुथरी जगह में रखोगे तो माँ लक्ष्मी आपसे अत्यंत प्रसन्न रहेगी।
पहनने के बाद भी हमेशा उसे उतारने से पहले थोड़ा सा साफ सुथरा करके रखें, ठीक है। और ज्वेलरी को हमेशा ध्यान रखें, एक के ऊपर ऐसे इकट्ठा करके ना रखें, उसको अच्छे से संजो के रखें। जितना डेकोरेटिव तरीके से, जितना सजावट की तरीके से उसे रखोगे, महालक्ष्मी आपसे प्रसन्न होगी, आपके घर में वास करेगी और जो सोना है वो दिन दुगनी रात चौगुनी से बढ़ता रहेगा। दस गुना फायदा सोना आपको देगा और अनधन के भंडारे आपके भरे रहेंगे। ऐसी और वास्तु टिप्स चाहिए, ऐसी और नॉलेज चाहिए, जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, जरूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना नहीं भूलना है। कमेंट में जय माता दी जरूर लिखना है और दरबार से बने रहना है। सभी भक्तों को जय माता दी, जय मां डाट काली।